देश में मेडिकल साहित राज्य की हेल्थ यूनियोसिटी के पाठ्ठक्रमों में प्रवेश के लिए ली गई नेशनल इलिजिबिलिटी कम एंट्रेंस एक्जाम नीट ने शेहर के हुड़केश वरस्तित सेंटपॉल स्कूल के चात्रों ने पाठ लिमारी है स्कूल के कुल खे सो चात्रों ने सफलता हासिल की है इसके पहले बीसी, बीसी, दस्वी और बारवी के नतीजों में भी स्कूल के छात्रों ने सफलता हासिल के थी स्कूल के संचलक राजवाउटाक साकले ने छात्रों के सफलता पर उन्हें अभिनंदन कर उनके भविश्य की शुपकाम नाई दी है सर दावी और बारवी चा दोने रिजल्ट मदे संचलक राजवाउटा ने चांगला विधरताना चांगला सिक्षेन देना चा कार्या गिल्या 20 वर्चा पसुन आम चागड़े सुरुआ है नीक चा रिजल्ट शुद्धा यावर्ची एक चांगला पदिते चा लगला विधर्वात्ला टापर्स, सेंट पॉल चा लाहे, सेकन टापर, थर्ड टापर्स आनी टोटल नीक चा परिश्या मदे शहाट से साथ सेवी स्पर की साहाट से मार गिना रे कंड़ी तीन सी विद्धाती है आम च कर लगले सेंट पॉल चा है स्कूल से टॉप किये स्मित वाल के ने कहा कि उन्हें भविश्य में डॉक्टर बनना है उसने अपनी सफलता का अश्रेय अपने परिवार और स्कूल को दिया है बाइट स्मित वाल क्या है माजा नीट मदे स्कूर 685 आला ने रंक 470 आलिया है मैं आपला यसाचा क्रिडेट आपले कॉलेज वाले आनकी आपला इंस्टिटूट आनी माजा माता पितला देव इच्छी हो आनकी मी पूर जाओन MBBS चंगला कॉलेज मदून करू एक निवरो सर्जरी मदे आपले योगदान देना घर जाड़ा से साथ इदूसरिस्तान पर सफलता प्राप के जानवी चौधरी को भविशे में कैंसर के डॉक्टर बनना है उसने भी अपनी सफलता का श्रेय अपने माता पिता और स्कूल को दिया है मेरा नाम जानवी चौधरी है और मैं मेरी पूरी सक्सेस का क्रेडिट मेरी मम्मी को मेरे पेरेंस को और आकाशन इस्टिटूट और सेंट पॉल स्कूल के टीचर्स को देना चाहती हूँ और मुझे आगे चलके कैंसर स्पेशलिस्ट बनना है परसेंट राशकुमार मोड के साथ अब शेक पांसी के रिपोर्टिंग बीसेन नियूस नागपूर